सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी anganwadi बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई अपडेट में। मैं रितेश शर्मा। तो जैसा कि आप लोग पोषण ट्रैकर ऐप में जितने भी लाभार्थियों का आधार वेरीफाई कर रहे थे, तो आप लोगों का आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा था। क्यों? क्योंकि पोषण ट्रैकर ऐप की ओर से अपडेट नहीं आया था, आधार वेरीफाई का जो प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हो पा रहा था। तो फाइनली यहाँ पर आज शाम को ये अपडेट आ चुकी है। यहाँ पर चौदह पॉइंट फाइव का जो न्यू वर्जन है वो यहाँ पर अपडेट कर दिया गया है। तो जितने भी anganwadi सेविकाओं का अभी हंड्रेड परसेंट आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, वो जल्दी जल्दी अपना आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट जरूर कर लें। इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से ये अपडेट आए हैं और ये अपडेट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, इसका पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा और अगर आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। जैसे कि आप देख सकते हैं अपडेट आ चुका है, आप लोगों को प्ले स्टोर में आ जाना है और यहाँ पे आके पोषण ट्रैकर लिख के सर्च कर लेना है। और यहाँ पे आप डेट देख पाएंगे पंद्रह जुलाई 2022, यानी आज शाम को ये अपडेट आया है। फर्स्ट नंबर अपडेट क्या आया है, देखिए यहाँ पे verify Aadhaar process bug fixes, यानी कि बहुत सारी anganwadi बहनों का अभी 100% आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट नहीं हुआ है, क्योंकि जो प्रोसेस है आधार वेरीफाई का, वो आधार वेरीफाई होने के बाद वहाँ पर जो ग्रीन कलर का वेरीफाई का ऑप्शन दिखाता है वो नहीं दिखा रहा था। तो अब आप लोगों की सारी प्रॉब्लम यहाँ पर ख़त्म होने वाली है। दूसरा है माइनर यूआई चेंजेस। तो इन दोनों अपडेट के बारे में आप लोगों को बारी बारी से बताएंगे। चलिए यहाँ पे फटाफट से हम लोग इस पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट कर लेते हैं। आप सभी लोग अपडेट जरूर कर लीजिएगा और जब तक ये अपडेट हो रहा है आप लोग इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो देखिए यहाँ पे फाइनली हम इसको अपडेट कर चुके हैं। अब इसको सिंपली हम लोग ओपन कर लेते हैं। तो पोषण ट्रैकर ऐप को अपडेट करके आप लोग जैसे ही ओपन करेंगे तो आप लोग जैसे कि होम पेज पे जो ऑप्शन आ रहा था कि anganwadi केंद्र खोला गया या नहीं खोला गया, उसका ऑप्शन आप लोगों को पता है कि 14.4 के अपडेट से ही हटा दिया गया है और ये जो अपडेट है वो 14.5 का अपडेट है। तो चलिए इसमें हम लोग जानते हैं कि क्या आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो यहाँ पे हम बेनिफिशरी वाली कैटेगरी में आ जाएंगे। आने के बाद यहाँ पे जो भी बच्चों का आधार वेरिफिकेशन बाकी है उनका आधार वेरिफिकेशन करेंगे। जैसे कि यहाँ पे मन्नी कुमारी जो बच्ची का नाम है, इसका आधार वेरीफाई करेंगे। यहाँ पे वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आ जाएंगे। जैसा कि आप लोग प्रोफाइल अपडेट कर चुके होंगे और प्रोफाइल अपडेट करने के बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई करना है। तो वेरीफाई वाले ऑप्शन पे आने के बाद तो सिंपली हम लोग उसके माता के आधार कार्ड से यहाँ पे वेरीफाई करने वाले हैं। तो यहाँ पे हम लोग प्रोफाइल अपडेट कर चुके हैं और यहाँ पे अब आधार वेरीफाई करने वाले हैं। जैसे यहाँ पे आधार वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ पे लिख रहा है आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली। तो इस प्रकार के मैसेज पहले नहीं आ रहे थे। पहले क्या आ रहा था, Aadhaar verify progress in सम टाइम ऐसा कुछ लिख के आ रहा था, लेकिन यहाँ पे सक्सेसफुली का मतलब है कि आपका जो आधार वेरीफाई है वो सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पे ये जल्दी हट नहीं रहा है, इससे आप लोगों को डरना नहीं है और यहाँ से आपको बैक आ जाना है। और जैसे ही आप लोग बैक आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पे आ, उसी टाइम यहाँ पे वेरीफाई हो चुका है। यहाँ पे एक दिन का भी समय नहीं ले रहा है, जस्ट आप लोग जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करेंगे और आपका यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। और चलिए यहाँ पे एक और बच्चे का आधार वेरिफिकेशन बाकी है, इसको भी यहाँ पे करके देख लेते हैं। फिर फिर से यहाँ पे हम वेरीफाई वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी आधार डिटेल्स आप लोग डाले होंगे प्रोफाइल अपडेट में जाके उसी के नाम से यहाँ पे वेरीफाई होगा। तो यहाँ पे वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे ही आप लोग वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पे आधार वेरीफाइड सक्सेसफुली लिख के आ चुका है, यानी इस लाभार्थी का, इस बच्चे का भी आधार वेरीफाई सक्सेसफुली हो चुका है। चलिए यहाँ पे जो ये पॉपअप है थोड़ा समय ले रहा है हटने में, तो आप लोग क्या कीजिएगा, फिर से यहाँ पे बैक आ जाइएगा। बैक आने के बाद यहाँ पे जो अनवेरीफाइड है वो तुरंत यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ पे कुछ समय आपको कर लेना है। और देखिए यहाँ पे अगर वेरीफाई नहीं होता है तो आपको कहाँ जाना है कि आपको पता चल सके कि इसका आधार सही है या गलत है, तो आपको यहाँ से थोड़ा सा बैक आ जाना है और बैक आने के बाद यहाँ पे जो वेरीफाई आधार लिखा हुआ है आपको इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि अभी अभी हमने इस बच्चे का आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट किया है। वहाँ पे वेरीफाइड का जो ऑप्शन है वो नहीं आया है, लेकिन यहाँ पे सक्सेस का मैसेज आ चुका है। तो इस बच्चे का जो आधार वेरीफाई है वो सक्सेस हो चुका है और यहाँ पे मे बी ट्वेंटी फोर आवर्स लिख रहा है। इसका मतलब है कि आपका जो आधार वेरिफिकेशन है वो कंप्लीट हो चुका है। वो वहाँ पे कुछ ही समय में अपडेट होके चला आएगा, आपको उसमें घबराने वाली कोई बात नहीं है। और यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि कुछ बच्चों का यहाँ पे एरर दिखा रहा है। एरर इसलिए दिखा रहा है कि इस बच्चे के प्रोफाइल अपडेट में जिस भी माता या पिता का आधार नंबर डाला हुआ है वो वहाँ पे मिसमैच कर रहा है। आपको क्या करना है, फिर से उस बच्चे के प्रोफाइल अपडेट में चले जाना है और वहाँ पे आपको आधार के अनुसार डेट ऑफ बर्थ, नाम और आधार संख्या मिलान कर लेना है। और मिलान करने के बाद फिर से उस बच्चे के नाम के ऊपर क्लिक कर देना है और वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक कर देना है। वहाँ पे आपका आधार वेरीफाई सक्सेस लिख देता है। तो आप एक बार आके चेक कर लीजिएगा यहाँ पे आधार वेरिफिकेशन वाले में, यहाँ पे आप आके चेक कर लेंगे। अगर यहाँ पे आपका आधार वेरिफिकेशन में सक्सेस इस प्रकार का दिखा देता है तो समझिए कि आपका आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट हो चुका है। अगर आप लोग प्रोफाइल अपडेट भी करते हैं तो आप लोगों का उसी के उसी टाइम प्रोफाइल अपडेट हो जाएगा। अब इसमें एक दिन का समय नहीं लेगा क्योंकि आज लास्ट डेट है, आप लोगों को 100% कंप्लीट करना है। तो आप सभी anganwadi बहनें जाइए और जल्दी से जल्दी सभी लाभार्थियों का जिनका भी आधार वेरिफिकेशन बचा हुआ है उनका 100% कंप्लीट कर लीजिए। तो इस प्रकार से आप लोग करेंगे तो आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और सभी लाभार्थियों का आधार वेरिफिकेशन 100% हो जाएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।